जय Hind friend, job search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cantonment बोर्ड, जिसको हिंदी में सैन्य छावनी परिषद बोला जाता है। जो भी बहुत सारी वैकेंसीज आपकी आउट की होंगी, बहुत सारे वीडियो आपने देखे भी होंगे या बहुत सारे आपने नोटिस भी देखे होंगे जिसमें Cantonment बोर्ड की ही वैकेंसीज काफ़ी सारी आपकी आउट की जा रही हैं। तो मैं आपको इसी के बारे में कुछ जानकारी और देने वाला हूं कि जो कि अभी भी फॉर्म फिल हो रहे हैं, यदि आपने अभी तक भी फॉर्म फिल नहीं किया है, इसमें बहुत ही फास्ट प्रोसेस आपकी रहती है और बहुत ही कम कंपटीशन आपको देखने को मिलता है। मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि कितने कम कंपटीशन में ही सिलेक्शन कैंडिडेट का हो रहा है। तो आपके पास बहुत ही अच्छा मौका है। कैंडिडेट के पास फीस थोड़ी ज़्यादा लग रही है, लेकिन जितने भी कैंडिडेट हैं, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं, वो फॉर्म ज़रूर फिल करें। आपकी जो आज पेमेंट लगेगी तो ही आपका अच्छा भविष्य आगे के लिए होने वाला है। तो आपके बहुत सारे आपने ऐसे भी पैसे बर्बाद कर देते हैं, लेकिन आप हज़ार रुपये या पाँच सौ रुपये से फीस देने में कतराते हैं, क्योंकि आपकी जो फीस देने में बाद में जो आपकी एग्ज़ाम लगती है उसमें अच्छा नहीं कर पाते हैं, इसलिए आप कतराते हैं। तो आपको तैयारी करनी होगी, तभी जाके आपको विश्वास होगा अपने आप पर कि मैं कुछ कर सकता हूँ, तभी आपको इस वैकेंसीज के लिए फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो जितने भी कैंडिडेट हैं अपनी स्टडी करें अच्छे से और उसी प्रकार से आप फॉर्म अप्लाई करें। आपका कंपटीशन बाकी की जो एग्ज़ाम रहती हैं उनमें से आपको कम देखने को मिलेगा। जैसे टीचर की आपकी केवी की वैकेंसी रहती है या चाहे आपकी जो भी स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसी रहती है, उनसे आपको कम कंपटीशन के साथ आपको बहुत ही अच्छी पोस्ट आपको मिल जाएगी। सेंट्रल गवर्नमेंट की रिक्रूटमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट की पोस्ट आपको इसमें मिलेगी। इसके बाद में फॉरेस्ट गार्ड हो, चाहे पियोन हो, एलडीसी हो, ड्राइवर हो, चौकीदार हो, माली हो, फिटर हो, चाहे इलेक्ट्रिशियन हो, हेल्थ इंस्पेक्टर हो, चाहे सफाई वाला हो, सभी सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब है। कोई भी टेम्परेरी जॉब या आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस की जॉब नहीं है। ये सभी कैंडिडेट को मैं कंफर्म कर दूं, सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब है। आपकी साठ साल की तीस इसमें सर्विस रहेगी। जो भी कैंडिडेट है, जितने भी कैंडिडेट है, कंफ्यूज ना हो बिल्कुल। आपकी जितनी भी वैकेंसीज हैं परमानेंट जॉब है। अभी भी बहुत सारे सेंटर हैं जिस पे ऑनलाइन रिक्रूटमेंट अभी आप अप्लाई कर पाएंगे, उस पर आपके कंप्लीट आपको मैं बताने वाला हूं। बहुत सारे कैंडिडेट के मैसेज आते हैं कि ऑफलाइन फॉर्म में बहुत सारी दिक्कत आ रही है, जैसे कि काफ़ी कैंडिडेट का पेमेंट नहीं कर पा रहे, डीडी कैसे बनवानी है, ये चीज़ें आपको कंफर्म नहीं हो पा रही। डीडी बनवाने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, या कुछ आपकी Cantonment बोर्ड में ऑनलाइन पेमेंट भरनी पड़ती है, उसकी रिसिप्ट निकालकर ऑफलाइन आपको भेजनी पड़ती है, जैसे भी बहुत सारा कैंडिडेट को दिक्कत आ रही है। ऑनलाइन जो है एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ी नहीं आप कर पा रहे, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है। और कुछ ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो कि सर आपके हमारे पास साइबर कैफ़े है, लेकिन उनको ऑनलाइन फॉर्म भरने का, अप्लाई का ज्ञान नहीं है। मतलब Cantonment बोर्ड का, स्टेट गवर्नमेंट की बहुत सारी वैकेंसीज का फॉर्म अप्लाई कर देंगे, लेकिन जो Cantonment बोर्ड की जो वैकेंसीज है उनके लिए फॉर्म अप्लाई करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, वो अप्लाई नहीं कर पा रहे। तो उन कैंडिडेट के लिए भी एक अच्छा मौका लेके आया हूँ मैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप हमें डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं, आपका यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करवा दिया जाएगा। जो भी आपकी फ़ीस होगी उतने ही फीस में आपका जो कंप्लीट काम आपका करवा के दिया जाएगा। तो ये आपके लिए सुविधा की गई है। जो भी कैंडिडेट ऑनलाइन फॉर्म आप अप्लाई करवाना चाहते हैं Cantonment बोर्ड का किसी भी चाहे पोस्ट का हो, यदि आपसे अप्लाई नहीं हो रहा है या आपके जो साइबर कैफ़े से नहीं हो पा रहा है तो आप हमारे पास डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं और आपका फॉर्म अप्लाई यहाँ से करवा दिया जाएगा। यहाँ से एक तो इन चीज़ों का सॉल्यूशन के साथ मैं कंप्लीट ये वीडियो बनाया है। तो आप जो भी कैंडिडेट हैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाएंगे। उसके बाद में आप ये कभी न पूछना कि हमें बताया नहीं था कि फॉर्म ये वैकेंसीज आई थी और निकल गई और इतने कंपटीशन में आपका सिलेक्शन भी हो गया। तो उन कैंडिडेट के लिए एक बार फिर मैं कहना चाहूँगा, जो भी अच्छी तैयारी करते हैं वो कैंडिडेट ही फॉर्म अप्लाई करें। बाकी का जो भी कैंडिडेट ये कतराते हैं कि मेरे को वहाँ पे जाने के बाद में मुझे कुछ आएगा ही नहीं, तो वो कैंडिडेट फॉर्म चाहे मत का अप्लाई करें, क्योंकि आपकी फ़ीस भी ज़्यादा लग रही है। लेकिन जो अपने आप पर विश्वास रख रहे हैं कि मैं कुछ कर सकता हूँ, कम कंपटीशन में मैं सिलेक्शन ले सकता हूँ, तो ही आप अप्लाई करें। आधे से ज़्यादा ऐसे कैंडिडेट होते हैं जिसमें पाँच परसेंट तैयारी भी नहीं होती है और वहाँ पे एग्ज़ाम देने चले जाते हैं, घर घर वालों के पैसे बर्बाद करने। अपने आप पर विश्वास रखिए, तैयारी करिए और कम से कम फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट अपनी तैयारी रखिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। पाँच परसेंट तैयारी में आपका बिल्कुल भी सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। और आप यदि ये कहते हैं कि मेरे को पाँच परसेंट में तैयारी करने के लिए कोई भी ऐसी जॉब बता दीजिए, तो आपकी कोई भी जॉब ऐसी नहीं है, पाँच दस परसेंट में आपकी जॉब नहीं मिलने वाली है। आपने देखा मैं लास्ट वीडियो में जैसे बताया था, माइनस में भी कैंडिडेट के मार्क्स आए हुए हैं, तो वो कैंडिडेट बर्बाद होने जाते हैं, कोई फ़ायदा नहीं है उनको। जो भी कैंडिडेट हंड्रेड नंबर में से यदि फिफ्टी नंबर भी नहीं लेके आ पाता है या उसमें से थर्टी नंबर भी नहीं लेके आ पाता है, वो कैंडिडेट बिल्कुल चाहे आप फॉर्म फॉर्म भरने की आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। जब आपकी तैयारी हो जाए तभी आप फॉर्म फिल करना, तभी आपके लिए वैकेंसी जो आएंगी उन्हीं में आप अप्लाई करना। लेकिन ये वैकेंसी हमेशा के लिए खो दोगे, बार बार में ये वैकेंसीज नहीं आती हैं। दो हज़ार तेईस में काफ़ी पाँच छः साल बाद में ये वैकेंसीज आई हैं, और वो भी एक गवर्नमेंट रूल के अनुसार। पहले जो ये वैकेंसीज आती थी अलग-अलग अपनी परिषद में आपकी अपने अपने रूल के अनुसार आती थी, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में इसका एक परमानेंट रूल बनाया गया और इसकी एक पॉलिसी बनाई गई कंप्लीट सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार, पूरा सब कुछ इसका तैयार किया गया, इसकी वेबसाइट बनाई गई, सभी उसी के आधार पर ये वैकेंसीज आ रही हैं। तो आपको बिल्कुल इसको ध्यान में सुनते हुए सारी बातों को तो ही फॉर्म फिल करना है, तभी इसको मैं आपको बता रहा हूँ, तभी इस पर जोर दे रहा हूँ बार बार में। सैन्य छावनी परिषद Cantonment बोर्ड आपकी जो वैकेंसीज हैं उनमें ज़रूर अप्लाई करें, ज़रूर अप्लाई करें यदि फिफ्टी परसेंट से भी आपकी ज़्यादा तैयारी है तो।
जो भी कैंडिडेट है, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ सैन्य छावनी परिषद की वेबसाइट पर आपको कैसे पहुँचना है, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है, चाहे ऑनलाइन की वेबसाइट पर, यदि ऑनलाइन भी आपको अप्लाई करना है तो कैसे करना है, कहाँ से आपको वेबसाइट पर पहुँचना है, और या ऑफलाइन भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है तो कैसे आपको डाउनलोड करना है। ये बार बार मैं आपको हर वीडियो में बताने की ज़रूरत न पड़े, इसलिए मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ, तो आप आराम से इस चीज़ को देख सकते हैं। स्क्रीन पे आपको एक वेबसाइट दिखाई दे रही है जिसका नाम है way to job search dot com. इस वेबसाइट जो Official चैनल की वेबसाइट है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो अभी वीडियो आप देख रहे हैं इसके नीचे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको वेबसाइट का नाम दिख जाएगा, या वेबसाइट पर आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं इस वेबसाइट को, और आपको लिंक भी नीचे मिल जाएगी, वहाँ से आप जा सकते हैं इस वेबसाइट पर। एक बार अच्छे से देख लीजिए, बार बार में आपको कोई भी Cantonment बोर्ड की रिक्रूटमेंट निकलेगी आराम से आप फील कर पाएंगे, आपको कहीं भी बार बार में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ये वहाँ पे भी जैसे साइबर कैफ़े पे भी जाते हैं तो ये वेबसाइट सर्च करके आप ये सर्च करके आप पहुँच सकते हैं इस वेबसाइट पर। आपको कुछ नहीं करना है, इस वेबसाइट पर जाना है, ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपको सरफेस ओपन दिखाई देगा। इसमें आपको लेटेस्ट जॉब पे क्लिक करना है। यहाँ पे लेटेस्ट जॉब पे क्लिक करते ही आपको एक सरफेस ओपन होगा जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इसमें नीचे नीचे आपको जा रहा है, आपको इस प्रकार से ये defence cantonment board LDC माली सफाई वाला जो थर्ड वाला है इस पर क्लिक करना है। Defence Cantonment बोर्ड पे क्लिक करने के बाद में आपको कुछ भी नहीं देखना है, नीचे कंप्लीट आपको नीचे ऑनलाइन वाले पे पहुंच जाना है। ये सभी आपकी अपलोड की हुई हैं, लेकिन आपको और भी बहुत सारे रिक्रूटमेंट आ रही हैं जो कि अब इसमें अपडेट नहीं की गई हैं किसी वजह से, इसके कारण आपको मैं बताना चाहूँगा, उसके लिए खेद है। लेकिन आप इसमें आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर लीजिए। ऑनलाइन अप्लाई पे क्लिक करते हैं ही आपको एक पोर्टल ओपन होगा जो कि ई छावनी के नाम से होगा। ई छावनी के नाम से एक पोर्टल ओपन हो चुका है, ये बिल्कुल आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो आप इस स्क्रीन पे नीचे जाइए, अभी मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी बड़ी चार रिक्रूटमेंट आपको दिखाई देंगी। इसमें आप देख सकते हैं इनमें आगरा की रिक्रूटमेंट आपकी कंप्लीट हो चुकी है जिसका लास्ट डेट जा चुका है। अहमदाबाद की भी लास्ट डेट इकतीस तारीख है। यदि कोई भी पास का कैंडिडेट है तो अभी अप्लाई कर सकते हैं, ऑफलाइन फॉर्म इसका है। तो आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पर जाके क्लिक करना है। अजमेर का भी हो चुका है, अहमदनगर का भी हो चुका है, अहमदाबाद जो इलाहाबाद है उसका भी हो चुका है। अल्मोड़ा में आपकी कोई वैकेंसी अभी तक नहीं निकली है। अम्बाला में भी आपकी अभी तक वैकेंसी नहीं आई है, जल्दी आने वाली है। अमृतसर में आपकी पंप ऑपरेटर की एक वैकेंसी आई थी। उसके बाद में औरंगाबाद में भी आपकी वैकेंसीज आके ख़त्म हो चुकी हैं। बबीना में भी हो चुकी हैं, बादामी बाग में भी आपकी हो चुकी हैं, बकलोह में भी आपकी हो चुकी हैं। उसके बाद में आपकी बरेली में भी हो चुकी हैं, बैरकपुर में भी, और बेलगांव और कनकपुर में आपकी जो है उसमें अभी हुई नहीं है। अभी आपको मैं बता दूं कि S B S T M जो कि आपका सेंट थॉमस जो है वो उसमें चेन्नई में स्थित है। उसमें अभी आपकी वैकेंसीज ऑनलाइन आपकी अप्लाई हो रही है, ऑफलाइन सॉरी ऑफलाइन अप्लाई हो रही है, तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं। इस पर आप क्लिक करने के लिए कैसे ऑफलाइन फॉर्म आपको डाउनलोड करना है, ये यहाँ पे आप क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आपके पास ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी स्क्रीन पे। ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सेंट थॉमस माउंट है पल्लवी राम पल्लवराम छावनी परिषद नाम इसका है, जो कि चेन्नई में स्थित है। चेन्नई वाले कैंडिडेट के लिए और जो आसपास के बहुत सारे स्टेट वाले कैंडिडेट के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। इसमें आपको एक स्क्रीन पे एक चार लाइन, आपको तीन लाइन आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, जिसमें मैं क्लिक कर रहा हूँ। देखिए आप दिखाई दे रही होंगी आपकी स्क्रीन पे। इस लाइन पे आप क्लिक करिए। ये सभी वेबसाइट में ऐसा ही होगा, सेम टू सेम। किसी भी वेबसाइट को आप ओपन करेंगे, ये छावनी में जाने के बाद में जिसके भी नाम पे क्लिक करेंगे वो आपको इस प्रकार से ओपन होगी। अभी यहाँ पे जाइए, इसके बाद में इंफॉर्मेशन पे क्लिक करिए। ये आप देख सकते हैं, इंफॉर्मेशन पे क्लिक कर रहा हूँ मैं। इंफॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो रिक्रूटमेंट का ऑप्शन आपको दिखाई देगा स्क्रीन पे। ये रिक्रूटमेंट का ऑप्शन आपके स्क्रीन पे आ गया है। इसमें कंप्लीट आप देख सकते हैं, डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट आपको दिया जाएगा। नीचे आप कंप्लीट देख सकते हैं, कंप्लीट जानकारी इसमें दी हुई है। डिटेल्स आप advertisement publication for the recruitment various post. आपको यहाँ यहाँ से क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, इस वेबसाइट पर क्लिक नहीं हो पा रहा है सही से, आप नीचे जाके भी इसमें क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि आपको रिक्रूटमेंट नोटिस, ये देखो आपको नीचे भी दे रहा है, न्यूज़ इवेंट में भी जाके आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक वेबसाइट का एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुकी है आपकी स्क्रीन पे। इसको मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। जो भी यदि आप ओपन करके डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये आपकी स्क्रीन पे ओपन हो चुकी है। ये रिक्रूटमेंट का एक नोटिस आपको डाउनलोड हो चुका है और ये आपका ओपन भी हो चुका है। इस प्रकार से आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड भी कर सकते हैं, देख भी कर सकते हैं और इसमें आप कंप्लीट जानकारी भी ले सकते हैं। इसमें आपकी बहुत ही पोस्ट आउट की गई थी, lower division clerk, secondary teacher, plumber, mason, helper, midwife, उसके बाद में नर्सिंग ऑर्डनरी, आया और उसके बाद में वॉचमैन, सफाई वाले की दस पोस्ट थी। तो आप पाँचवीं पास या पाँचवीं फेल भी होते हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और ऑफलाइन इसका फॉर्म रहने वाला है। सब कुछ जानकारी के बारे में अलग से मैं वीडियो भी बना चुका हूं, जिसका ऑफलाइन फॉर्म पाँच दो मतलब पाँच फरवरी, पंद्रह फरवरी सॉरी पंद्रह फरवरी तक आप ऑफलाइन भेज सकते हैं। कंप्लीट जानकारी इसमें दी हुई है। पाँच सौ रुपये की डीडी, डीडी आपको किसी भी बैंक, सेंट्रलाइज बैंक से आप बना सकते हैं। डीडी पे आपको पाँच सौ रुपये का डीडी जो बनने वाला है उस पर नाम आपका ये लिखना होगा, चीफ इंजीनियर अफसर एजुकेट अफसर जो कंटोनमेंट बोर्ड के नाम पे ये डीडी बनेगी। आपको लिखना है चीफ एजुकेटेड अफसर कंटोनमेंट बोर्ड।
पेबल होगा, पेबल आपसे पूछा जाएगा। पेबल उसमें आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म आप अप्लाई करेंगे उसमें जो भी आपका जो डीडी के लिए जो बैंक में फॉर्म अप्लाई जो देंगे उसमें चेन्नई आपको लिखना है। चेन्नई में पाँच सौ रुपये की डीडी आपको बनानी है। अब डीडी किन कैंडिडेट के लिए बनेगी वो आपको मैं बता देता हूँ। साफ इस पे दिया भी गया है कि डीडी किस कैंडिडेट के लिए बनेगी। तो डीडी बनेगी जो भी आपके ओबीसी कैंडिडेट हैं और जो आपके जनरल कैंडिडेट हैं उनके लिए ही आपकी डीडी बनने वाली है। बाकी की किसी भी कैंडिडेट के लिए डीडी नहीं बनेगी, चाहे एससी का हो, एसटी का हो, आपका जो भी वुमेन हो, ट्रांजिस्टर हो और डिफि जो भी आपका फिजिकली हैंडीकैप्ड हो, उनके लिए कोई भी फी आपकी चेन्नई वाले में नहीं रहने वाली है। ये आपको बिल्कुल नोटिस में आपको मेंशन किया होगा, उस जानकारी आपको दी गई होगी, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जितने भी कैंडिडेट हैं आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं, बिल्कुल आपको साफ दिखाई दे रहा है। आप नोटिस को पढ़िए आराम से। यदि कोई भी नोटिस आपको समझ में नहीं आता है तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। और एप्लीकेशन को भरते वक्त उसमें आपको एप्लीकेशन के बड़े लिफाफे पे आपको एप्लीकेशन द पोस्ट का नाम लिखना है, कैटेगरी आपको लिखनी है कौन सी कैटेगरी से आप हैं, और कैटेगरी के जितने भी सर्टिफिकेट हैं, चाहे एजुकेशन सर्टिफिकेट है, चाहे भी जितने भी डॉक्यूमेंट आपके जो भी आप रिलेटेड फॉर्म भर रहे हैं उसके सभी डॉक्यूमेंट आपको सभी आपके साथ में भेजने हैं। एड्रेस आपको दिया गया है, इस पे एड्रेस पे कंप्लीट आपको पंद्रह फरवरी तक आपको भेजना है। ये अच्छी वैकेंसीज आपकी आउट की गई हैं। तो ये ऑफलाइन फॉर्म की कहानी होगी। डीडी का फॉर्मेट मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने वाला हूँ, डीडी कैसी बनती है और कैसी होती है। स्क्रीन पे आप ये डिमांड ड्राफ्ट देख सकते हैं जिसको डीडी बोलते हैं। ये बैंक की तरफ से आपका बनता है। बैंक में आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा, उसमें कंप्लीट जानकारी आपको देनी होगी किसके नाम पे आपको डीडी बनानी है। जैसे मांगे वाले जाने वाले के नाम पे आपका चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर, आपका कंटोनमेंट बोर्ड, यहाँ पे आपका यहाँ पे नेम आ जाएगा, जो कि यहाँ पे कुछ नेम आया हुआ है जिसकी जगह आपका आ जाएगा। आपको पाँच सौ रुपये की डीडी बनानी है तो पाँच सौ रुपये यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा। पाँच सौ पे कुछ अमाउंट एक्स्ट्रा लेगी बैंक, जो कि आपको देना होगा पचास रुपये या जो भी पचपन रुपये जो भी लगेंगे वो आपको यहाँ पे देने होंगे, वो बैंक में आपको जमा करने होंगे। ये अप्लीकेंट का नाम आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ अप्लीकेंट का आपका नाम आ जाएगा। उसके बाद में आपको बैंक अदाकर्ता का नाम यहाँ पे दे रहे हैं, इसमें आपको चेन्नई डलवाना है, चेन्नई के नाम पे आपका होगा। इसमें आपकी कोई भी ब्रांच चेन्नई के नाम से डाल सकते हैं, चेन्नई के नाम पे आपका ये अदा करता होगा। चेन्नई की किसी भी ब्रांच के लिए आप ये बनवा सकते हैं। अब सबसे बड़ी खास बात होती है डीडी नंबर। डीडी नंबर आधे से ज़्यादा कैंडिडेट कंफ्यूज हो जाते हैं, डीडी नंबर कौन सा डालना होता है। यहाँ पे बहुत सारे नंबर दिए हुए हैं नीचे, उसमें से डीडी नंबर कौन सा होगा, तो हम कि डीडी नंबर ये होता है, ये वाला ओनली ये डीडी नंबर होता है। जैसे इसमें नंबर लिखा है two seven five six four one, तो ये आपका होगा डीडी नंबर।
ये आएगा। और डेट आपकी ये होगी डीडी की, जो भी डिमांड ड्राफ्ट का जो डेट होगा वो ये लिखना होगा और डीडी का जो नंबर होगा वो ये लिखना होगा। अभी मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म पे लेके चलता हूँ जहाँ डीडी नंबर आपको डालना है और डेट आपको लिखनी है। ये कंप्लीट जानकारी उस आपके एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप करनी होगी, तभी आपका फॉर्म सही होगा, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। स्क्रीन पे आप ये फॉर्म देख सकते हैं, ऑफलाइन इसका फॉर्म है जिसमें आपका पोस्ट का नेम आ जाएगा, कैटेगरी आ जाएगी। इसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे सिग्नेचर आ जाएंगे, यहाँ पे वो आपकी फ़ोटो चिपकेगी जिस पे कोई भी सिग्नेचर आपको नहीं करना है। फिर आपका फुल फुल नेम आ जाएगा, मेल फीमेल जो भी होगा वो आ जाएगा। डेट ऑफ बर्थ पंद्रह दो तक आपकी जो भी एज होगी वो आ जाएगी। फादर या हस्बैंड का नेम, फिजिकली हैंडीकैप्ड है, एक्सर्विसमैन है, जो भी आपकी कैटेगरी है इसमें यस नो आपको लिखना है। जो भी आपका कॉरपोरेंस एड्रेस है, एजुकेशन जो भी होगी टेंथ है जैसे आपकी, या फिफ्थ है या फेल है, पाँचवीं पास है, जो भी है आपका यहाँ पे आ जाएगा, या कौन सी ईयर में पास किया। उसके बाद में ये आपकी बोर्ड यूनिवर्सिटी कौन सी रिलेटेड है और नेम और कॉलेज स्कूल का नाम क्या है और परसेंटेज आपको क्या है, ये सभी आ जाएंगे। इसके बाद में क्या आपसे कोर्ट वगैरह से ये आप नो नो लिख देना सभी में। इसमें यदि कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं है तो आप सभी को नो लिखना है। बाकी के आप कैंडिडेट किसका भी कोर्ट व केस वगैरह भी कुछ चला हुआ है तो आपको लिखना है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट की लिस्ट एक नंबर पे जैसे आपका टेंथ का मार्कशीट है, जो भी एट्थ का मार्कशीट है वो सभी आपको लिखना है। दूसरे पे जैसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, उसके बाद में थ्री पर है आपका कास्ट सर्टिफिकेट है। इस प्रकार से आप यहाँ पे फिलअप करना होगा। अब यहाँ पे आगे डिटेल, जैसे कि मैंने डिमांड ड्राफ्ट आपको दिखाया है जिसमें डीडी नंबर मैंने आपको जो दिखाई है वो डीडी नंबर यहाँ पे आपको अपलोड करने होंगे, यहाँ पे आपको लिखने होंगे। उसके बाद में डीडी नंबर की जो डेट मैंने अभी दिखाई आपको वो यहाँ पे लिखनी होगी। अमाउंट आपको पाँच सौ रुपये यहाँ पे लिखना होगा जिस भी कैंडिडेट का डीडी यहाँ पे लगा रहे हैं। और कौन से बैंक से आपने बनवाई है, जैसे एसबीआई का मेरा डीडी था और एसबीआई से आप यहाँ लिख देंगे। उसके बाद में यदि आपने किसी भी सेंट्रलाइज बैंक किसी से भी बनाई है तो आप उसका नाम लिख देंगे किसी भी बैंक का। फिर यहाँ पे खुद का नेम, फिर यहाँ पे भी वापस से आपका खुद का नेम, यहाँ पे आपका सिग्नेचर, यहाँ पे आपकी डेट, यहाँ पे प्लेस, बस इतना ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। जो भी डीडी से संबंधित किसी भी कैंडिडेट की क्यूरी है तो वो मैंने आपको कंप्लीट दिखा दी है। इसके अलावा भी आपको कोई डिमांड ड्राफ्ट बनाने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप पर्सनल मैसेज comment बॉक्स में comment कर सकते हैं या टेलीग्राम पर पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी जो ऑफलाइन फॉर्म है जिसका, उसके मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद में नेक्स्ट वैकेंसीज आपकी थी दाऊ रोड की, तो आप स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, मैं दाऊ रोड पे क्लिक कर रहा हूँ। ये आपको क्लिक करने के बाद में वेबसाइट पे ओपन हो जाएगी। वेबसाइट ओपन होने के बाद में आपको यहाँ पे थ्री क्लिक पे करना है। इसके नीचे आपको इन्फॉर्मेशन में नहीं जाना है, यहाँ पे रिक्रूटमेंट पे क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट पे क्लिक करते ही आपको एक ये वेबसाइट का सरफेस ओपन दिखाई देगा जिसमें आपके तेईस बारह तक आपका देख सकते हैं, इसमें कंप्लीट जानकारी दी गई है। तेईस बारह में आपका जो एक नोटिस आया हुआ है डिटेल्स में टॉप एडवर्टाइजमेंट का। तो इस वैकेंसीज की लास्ट डेट ओनली इकतीस दिसंबर आपकी इकतीस जनवरी, सॉरी आपकी इकतीस जनवरी बची है। दो दिन का आपके पास टाइम है। आप यदि जो भी आपके पास के कैंडिडेट हैं तो अभी तक आपने फॉर्म फिल नहीं किया है तो अभी भी आप फॉर्म फिल करके बाई डाक आप बाई हैंड भी आप फॉर्म को वहाँ पे जमा कर सकते हैं। तो जितने भी कैंडिडेट हैं आप देख सकते हैं इकतीस एक दो हज़ार तेईस तक आप छः बजे तक आप वहाँ पे पहुँचा दीजिए फॉर्म को। एड्रेस आपको कंप्लीट दिया गया है, office cantonment board, Dau road near Dau road railway station, Dau road Pune, यहाँ पे आपको पहुँचाना है इकतीस एक तक। और आपकी एप्लीकेशन द कैटेगरी आपको लिखना है। मैंने पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, ये सभी ट्रेड्स के बारे में आपको वीडियो बन चुका है, जिसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट आपकी आउट की गई थी, जिसमें सफाई वाले की बीस पोस्ट आपकी थी। तो आपने यदि अभी तक भी जो भी पास के कैंडिडेट हैं अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सेम डीडी आपकी जिन्हें अभी बताई है वैसी डीडी आपकी बनेगी। उसके नीचे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म भी, अब उसमें आपका डीडी का नंबर वगैरह शो करना होगा, वो कंप्लीट आपको वहाँ पे लिख देना होगा। जो नेक्स्ट वैकेंसीज के बारे में चलते हैं, जिसके अभी लास्ट डेट बहुत बाकी है, उस कैंडिडेट के लिए बहुत ही अच्छा मौका है, उसके लिए अभी बात करते हैं। नेक्स्ट आपकी ऑफलाइन वैकेंसी है नसीराबाद में, नसीराबाद राजस्थान में स्थित है। वहाँ पे उसकी पोस्ट आपकी आउट की गई है, जिसकी अभी लास्ट डेट बाकी है, वो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। अभी आपके पास टाइम है तो आप नसीराबाद की वेबसाइट पर पहुंचना होगा। ये मेरे सामने ओपन हो चुकी है, इसमें मैं क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद में आप कंप्लीट वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे। ये आपको बिल्कुल जानकारी सटीक दी जा रही है, जिससे आप सही से एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे, पूरी नोटिफिकेशन पढ़ पाएंगे। तो यहाँ पे जाना है, यहाँ पे इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। इंफॉर्मेशन पे क्लिक करते ही रिक्रूटमेंट पे आपको क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट पे क्लिक करते ही आपको कंप्लीट ये नोटिफिकेशन आपका जारी हो चुका है। इसमें आप देख सकते हैं डिटेलमेंट आपको इंग्लिश में आप क्लिक करें, इंग्लिश में यदि आप पढ़ना चाहते हैं, हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी वाले पे क्लिक करें। इस प्रकार से आपके पूरे नोटिस अपलोड किए हुए हैं, तो यहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं या देख सकते हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास पीडीएफ ओपन हो जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं इसकी लास्ट डेट बहुत अभी बाकी है, जो कि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बाईस फरवरी तक आप अप्लाई कर पाएंगे। इसमें बहुत ही अच्छी पोस्ट आपकी आउट की गई है। सैनिटरी इंस्पेक्टर की एक पोस्ट है, लोअर डिवीजन क्लर्क की चार पोस्ट हैं, इलेक्ट्रिशियन की आपकी एक पोस्ट है, वेल्डर जो ब्लैक स्मिथ है उसकी आपकी एक पोस्ट है, इलेक्ट्रिशियन लाइनमैन की आपकी एक पोस्ट है, इलेक्ट्रिक हेल्पर की एक है, वेल्डर की पाँच पोस्ट हैं टोटल, माली की आपकी दो पोस्ट हैं, उसके बाद में चौकीदार की एक पोस्ट है, पियून की आपकी चार पोस्ट हैं, चौकीदार की आपकी फिर से एक पोस्ट है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं सफाई वाला डिग्गर की आपकी उन्नीस पोस्ट हैं। तो आपके पास बहुत ही अच्छा मौका है, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं बाईस फरवरी तक आप अप्लाई कर पाएंगे। ऑफलाइन फॉर्म इसका रहने वाला है। तीन सौ रुपये की आपकी डीडी बनेगी, जो मैंने बताया था कि डीडी आपकी बनने वाली है। जो भी कैंडिडेट है डीडी का फॉर्मेट मैंने आपको दिखा दिया है, किसी भी सेंट्रलाइज बैंक से आप ये डीडी बना सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं किसके लिए आपका डीडी नहीं देनी पड़ेगी। S C, S T, ex serviceman और विडो, डिसऑर्डी, जो भी आप इसके बाद में आप वुमेन कैंडिडेट हैं उन कैंडिडेट के लिए जो भी है आपको डीडी नहीं देनी पड़ेगी। फिजिकली हैंडीकेप्ड हैं या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं या ट्रांसजेंडर हैं, इनके लिए कोई भी डीडी नहीं देनी पड़ेगी। जो भी ओबीसी कैंडिडेट, जनरल, ईडब्ल्यूएस तीन कैंडिडेट को, तीन प्रकार के जो कैंडिडेट हैं उनको आपको डीडी देनी पड़ेगी तीन सौ रुपये की। डीडी का फॉर्मेट मैंने आपको दिखा दिया। डीडी का फॉर्म में कैसे फिलअप करना है वो भी आपको मैंने बता दिया है, तो उसी प्रकार से आप फॉर्म में फिलअप कर सकते हैं। इसका भी फॉर्म आपको वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने जैसे आपको बताया वहाँ से आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया है और आपका ये नोटिस भी दिया गया है। ये कंप्लीट आपकी जो दी गई जानकारी इसमें कंप्लीट दी गई है कि जो भी आपके मार्कशीट के साथ जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं, जो भी आपके तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ हैं जिनके बैक साइड में आपका बैक जो भी नाम अटेस्टेड करना है, उसके साथ ही आपके जो भी लिफाफा भेजना है, दो दो लिफाफे भेजने हैं, तीन पे तीस रुपये की डाक टिकट लगी होनी चाहिए। ये सभी जानकारी आपको कंप्लीट इस नोटिफिकेशन में दी गई है, तो आप ये पढ़ सकते हैं जानकारी लेकर। तो ये तीन फॉर्म ऐसे हैं जो कि अभी ऑफलाइन में चल रहे हैं, जिसमें से एक की आपकी लास्ट डेट इकतीस दिसंबर है, इकतीस जनवरी सॉरी, उसका आपका जल्दी अप्लाई कर सकते हैं। जो भी पुणे के कैंडिडेट हैं पास के वही उसको अप्लाई कर पाएंगे, नहीं तो बाकी के कैंडिडेट नहीं पहुंचा पाएंगे अभी तक। लेकिन यदि किसी ने पहुंच भी भेजा भी है तो आपका इकतीस तक पहुंच जाएगा, तो बेस्ट है आपके लिए। उसके बाद में नेक्स्ट आपकी जो वैकेंसीज आउट की गई हैं सभी आपकी ऑनलाइन वैकेंसीज हैं, उनके लिए कैसे आपको पहुंचना है तो उसका भी आपको मैं बता देता हूं। अभी ऑनलाइन फॉर्म की बात करें, ऑनलाइन फॉर्म में आपको कैसे जाना है, कैसे पोर्टल पे पहुंचना है, तो उसके लिए मैं आपको बताता हूं। सीधे आप जाना जम्मू की वेबसाइट पर, जम्मू पे आप क्लिक करना। ऑनलाइन जो फॉर्म आए हुए हैं उनके लिए अप्लाई करने के लिए जम्मू की वेबसाइट पर जाएं। जम्मू पे क्लिक करते ही आप यहाँ पे तीन लाइन पे पहुँचेंगे। इन्फॉर्मेशन पे जाना है, इन्फॉर्मेशन पे आपको रिक्रूटमेंट पे क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट पे क्लिक करते ही आप पहुँच जाएंगे यहाँ पे। आप आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कंप्लीट यहाँ पे पहुँच गए हैं आप स्क्रीन पे। जो भी कैंडिडेट हैं जम्मू के लिए ऑनलाइन लिंक आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ऑनलाइन लिंक पे क्लिक करते ही ये आ गए हैं आप स्क्रीन पे। ओनली पूरी कंप्लीट Cantonment बोर्ड की जितनी भी रिक्रूटमेंट है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। जम्मू की वेबसाइट पर जाना है, तीन लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको ऑनलाइन वाले पे क्लिक करते ही आपको ये सरफेस ओपन होगा। इसमें जो भी आपकी वैकेंसीज अभी ओपन चल रही हैं उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे इलाहाबाद की वैकेंसीज हैं जो कि आप अप्लाई करने के लिए आप देख सकते हैं बारह दो दो हज़ार तेईस तक अप्लाई कर पाएंगे। जो भी वैकेंसीज हैं उनका आप पढ़ सकते हैं। अयोध्या के लिए पंद्रह तक अप्लाई कर पाएंगे, पंद्रह फरवरी तक। जकार्ता की जो वैकेंसीज हैं उसमें भी बहुत अच्छी ऑनलाइन अप्लाई वैकेंसी आई हुई है, उनका नोटिफिकेशन भी यहाँ पे आप पढ़ पाएंगे। जैसे इस पर रूल बुक पे क्लिक करेंगे तो आपको ये नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करें पाएंगे। इसमें ओपन करते ही आपको ये ओपन हो जाएगा।
तो ये कंप्लीट इस प्रकार से आप ये नोटिफिकेशन भी पढ़ पाएंगे और अप्लाई करने के लिए अप्लाई यहाँ पे आपको क्लिक करना आगे दिया हुआ है और जो भी ऑनलाइन जो भी रिसिप्ट वगैरह वो कंप्लीट यहाँ पे मिल जाएगी। यदि इसके अलावा भी किसी कैंडिडेट को यदि अप्लाई नहीं कर पाते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, साइबर कैफे पास में नहीं है, तो आप सारे डॉक्यूमेंट अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे दीप बनाया हुआ है या आप टेलीग्राम ग्रुप बनाया हुआ है उस पर मैसेज करिए, आपको कंप्लीट हेल्प की जाएगी। आपके कंप्लीट जो भी डॉक्यूमेंट है वो एक ईमेल आईडी पर ले ली जाएंगे और आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर दिया जाएगा और उसमें आपकी जो भी फीस होगी वो आपको पेड कर दी जाएगी, पेड करवा ली जाएगी। तो ये कंप्लीट आप देख सकते हैं। देहरादून की वैकेंसीज भी बहुत अच्छी आपकी निकली हुई है। आपकी यदि अप्लाई करना चाहते हैं तो चौदह दो तक आप अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मौका है कैंडिडेट के पास यदि अप्लाई करवाना चाहते करना चाहते हैं या अप्लाई करवाना चाहते हैं। ये वैकेंसीज के एप्लीकेशन फॉर्म अभी भी चालू हैं, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करवाना चाहते हैं जिनके देख ले सकते हैं। आपके जालंधर के भी अभी तक बाकी हैं, जम्मू के अभी तीस तारीख लास्ट डेट है, कल आपकी लास्ट डेट है जम्मू वाले जो भी कैंडिडेट अप्लाई करवाना चाहते हैं। उसके बाद में आपका पंद्रह दो तक जैसे कानपुर का है, उसके बाद में आपका लंडूर का जो है आपका उसका भी आपका दो पंद्रह दो तक है। पचमढ़ी का भी बहुत अच्छी वैकेंसीज है, पंद्रह दो तक मैंने अलग वीडियो भी बनाए हैं, उन पर जाके भी चेक कर सकते हैं। वो भी आपकी कंप्लीट लास्ट डेट ख़त्म हो चुकी है। इसकी देख लें रानीखेत की आपकी एक तीन एक जनवरी दो एक मार्च आपकी रहने वाली है। तो ये सभी वैकेंसीज आपको यहीं एक ही जगह पर सभी मिल जाएंगी। एमपी ऑनलाइन की तरह से वेबसाइट है, उसी वेबसाइट पर कंप्लीट आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड के साथ साथ सभी आपकी जो भी वैकेंसीज हैं यहीं पे आपको मिलने वाली है। या ये लिंक भी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी वेबसाइट पर। ये वेबसाइट का या टेलीग्राम ग्रुप पर इस लिंक पे भी जाके आप सीधे इस वेबसाइट पर पहुंच पाएंगे। नहीं तो आपको जम्मू की वेबसाइट पर जाना है, ऑनलाइन वाले एप्लीकेशन पर फिलअप क्लिक करना है और वहाँ से सीधा इस वेबसाइट पर आ जाना है। आपको कहीं भी नहीं करना है, बस सीधा इसी वेबसाइट पर ओपन होगा। और यदि किसी भी प्रॉब्लम आ रही है ऑनलाइन अप्लाई करने में तो आप हमारे पास भी डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं, आपका एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर दिया जाएगा। बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो भी एप्लीकेशन फ़ी होगी जो भी आपसे पेड करवा ली जाएगी। जो भी कैंडिडेट हैं आपके एक ईमेल आईडी दी जाएगी, उस पर आपका सिंपली डॉक्यूमेंट आपका पेड करवा लिया जाएगा, जो भी होगा कलेक्ट करवा लिया जाएगा। इससे संबंधित किसी भी कैंडिडेट की अदर कोई क्यूरी अभी तक है तो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें, बहुत ही अच्छे फॉर्म है, सारे अप्लाई करें। जो भी लेवल कैंडिडेट हैं सभी फॉर्म एकदम बढ़िया है, बहुत ही शानदार आपकी वैकेंसीज हैं। एप्लीकेशन फ़ी थोड़ी ज़्यादा है लेकिन आपकी कंपटीशन उतना ही कम आपको देखने को मिलने वाला है। जय हिंद दोस्तों।